दोस्तों ये जो paytm sound box है ये मैं पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन से सिर्फ एक रुपया में ऑर्डर किया, ऑफर में मिला मेरे को, लेकिन मैं अब इसे रिटर्न करना चाहता हूँ।
पेटीएम करो।
वैसे ये तो बहुत ही कमाल का डिवाइस है। जब कोई कस्टमर मेरा शॉप पे आके पेटीएम क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करता है तो पेमेंट अलर्ट दिया जाता है, लेकिन मैं इसे deactivate एंड रिटर्न करना चाहता हूँ, इसलिए क्योंकि मैं जल्दबाजी में सिर्फ एक रुपया ऑफर में ऑर्डर कर लिया, लेकिन मैं ठीक से चेक नहीं किया क्योंकि हर महीना में इसका रेंटल देना पड़ता है। लेकिन इनका मंथली रेंटल चार्ज है एक सौ पच्चीस रुपया। अगर आप आपकी शॉप पे महीनों में हंड्रेड ट्रांजेक्शन कर लिया तो ये फ्री में आपको मिल सकता है, लेकिन फिर भी मैं इसे रिटर्न करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे को ये नहीं चाहिए। और एक महीने की एक सौ पच्चीस रुपया रेंटल कार्ड भी लिया था, और जब मैं इसे रिटर्न किया, रिटर्न की चौबीस घंटे के अंदर डिलीवरी बॉय आके मेरा प्रोडक्ट को पिकअप कर लिया। तो चलिए अब मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा रिटर्न कैसे किया जाता है, क्योंकि पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन पे रिटर्न या deactivate का कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन फिर भी मैं एक टिप्स अप्लाई करके इस प्रोडक्ट को रिटर्न एंड deactivate कर दिया। तो चलिए प्रोसेस क्या है आप ध्यान से देख लीजिए। तो रिटर्न करने के लिए सबसे पहले आपको पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। तो चलिए मैं अपना पेटीएम फॉर बिजनेस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया और ओपन होते ही एक ऑप्शन चूज करना होगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए ओपन होते ही एकदम ऊपर देखिए आपकी लोगो दिखाई देगा, लोगो के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखिए मैं अपना लोगो के ऊपर क्लिक कर दिया। लोगो के ऊपर क्लिक करते ही थोड़ी ही नीचे स्क्रॉल करके जाना होगा। नीचे यहाँ पर लिखा है माई सर्विसेज, यहाँ पर देखिए माई सर्विसेज के ऊपर क्लिक कर दिया। माई सर्विसेज के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए साउंड बॉक्स लिखा दिखाई दे रहा है और साइड में देखिए पेड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है और नीचे यहाँ पर देखिए साउंड बॉक्स की लोगो भी दिखाई दे रहा है। पेड के ऊपर मैं क्लिक कर दिया। पेड के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर देखिए ये वाला साउंड बॉक्स मेरे को मिल चुका है और नीचे देखिए डिवाइस रेंटल एक सौ पच्चीस रुपया ऑलरेडी पेड दिखा रहा है। यहाँ पर व्यू ऑल ट्रांजैक्शन, आप सॉरी यहाँ पर लिखा है व्यू पेमेंट हिस्ट्री, इनके ऊपर क्लिक कर दिया और क्लिक होते ही आपका कितना महीना का रेंटल चार्ज लिया था आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो चलिए आप मैं इसे कैंसिल कर दूंगा या रिटर्न कर दूंगा। तो रिटर्न करने के लिए आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा। यहाँ पर देखिए थोड़ा बैक करके नीचे यहाँ पर देखिए एकदम नीचे यहाँ पर लिखा है कॉन्टैक्ट आस। यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट आस के ऊपर क्लिक करके customer care से बात करना होगा। तो चलिए मैं कॉन्टैक्ट आस के ऊपर क्लिक कर दिया, क्योंकि यहाँ पर जो बात करने का जो मोबाइल नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर है आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक ट्रिक अप्लाई करके आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर को आप ला सकते हो। तो यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन यहाँ पर दी गई है, यहाँ पर आपके हिसाब से आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करके उनके साथ चैटिंग करना होगा। अगर आपका चैटिंग करके कॉन्टैक्ट नंबर शो नहीं कर रहा है तो मैं स्क्रीन पे एक नंबर दे दिया, क्योंकि मेरे मैं जब चैटिंग किया तो ये वाला नंबर शो किया, इस ये वाला नंबर सबको मिलेगा। तो इस नंबर पे कॉल करना होगा। आप चाहो तो इसी नंबर से आप कॉल कर सकते हो। तो चलिए मैं कॉल किया और क्या इंस्ट्रक्शन फॉलो किया आप खुद सुन लीजिए।
नमस्कार, पेटीएम बिजनेस सर्विस में आपका स्वागत है। मैं ज्योति बात कर रही हूँ, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ?
मैडम मैं थोड़ी देर पहले मैं फ़ोन किया, मैं जो paytm sound box है ना उसे मैं deactivate करना चाहता हूँ।
हाँ।
तो हाँ हाँ वो लाइन अचानक कट गया।
शाहीन प्रधान बात कर रहे हैं। क्यों कट किया सर?
पता नहीं क्यों कट गया मेरे को पूछा ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर पूछ रहा है और मेरे को थोड़ा वेट करने के लिए बोला तो लाइन कट गया इसलिए मैं दोबारा कॉल किया।
हाँ।
वो सक्सेसफुल हुआ कि नहीं वो कंफर्म
ओके सर आपको deactivate क्यों करना है sound box?
sound box मैं कैंसिल करना चाहता हूँ।
क्या सर?
साउंड बॉक्स को मैं कैंसिल कैंसिल करवाना चाहता हूँ।
कैंसिल करवाना चाहते हैं।
हम्म।
आपका सर डीएक्टिवेशन का कंप्लेंट लिया है। पंद्रह दिन का पीरियड होगा कुरियर टीम से आपके डीएक्टिवेशन हो जाएगा। तो सर वेट कीजिए आपके लोकेशन पे कुरियर टीम आएगी तो साउंड बॉक्स डीएक्टिवेशन के लिए लेके जाएगी।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। और मैडम मेरे को कंफर्मेशन नहीं मिला तो इसीलिए लाइन अचानक कट गया इसलिए मैं दोबारा कॉल किया। ठीक है?
ओके सर। सर्वर इशू होता है सर इसके लिए कट हो जाता है अचानक से।
अच्छा अच्छा।
और फ्रेंड्स इसी कॉल की 24 घंटे के अंदर डिलीवरी एजेंट आके मेरा प्रोडक्ट को ले गया, जिनका फोटो खींच के मैं रखा हूँ। और यहाँ पर देखिए paytm sound box की जो पैकेट है, पैकेट खुला हुआ है। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो कम से कम एक लाइक ज़रूर देना। Thanks for watching.